हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Competition News में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, शिक्षक भर्ती से जुड़ी जो भी जानकारी मिलती है सबसे पहले आपके अपने चैनल Competition News के माध्यम से आपको दी जाती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं, बीएड को एक बहुत बड़ा झटका लगा है। दोस्तों, BTC अभ्यर्थियों के उपलब्ध ना होने पर ही होगा प्राथमिक शिक्षक भर्ती में चयन। पूरी खबर को देखने वाले हैं, आप इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखते रहिए। दोस्तों, अगर आप पहली बार चैनल पर आए तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि शिक्षक भर्ती से रिलेटेड पल पल की अपडेट हम आपको अपने चैनल Competition News के माध्यम से देते रहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं, डीएलएड के पद बचने पर ही बीएड वालों को मौका। शिक्षक भर्ती में सरकार ने बीएड प्रशिक्षकों के लिए रास्ता तो जरूर खोल दिया, लेकिन उन्हें मौका डीएलएड प्रशिक्षितों के बाद ही मिलेगा। डीएलएड प्रशिक्षितों की कमी होने की दशा में बीएड अभ्यर्थियों का चयन होगा। तो दोस्तों, ये मैसेज सोशल मीडिया पे काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे वायरल हो रहा है और कहा जा रहा है कि उनहत्तर हज़ार भर्ती में भी ये होने वाला है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको पूरी खबर बताने वाला हूँ, इसलिए आप जो है इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक जरूर देखिए। तो दोस्तों, ये है वो पूरी न्यूज़। यहाँ पे आप देख सकते हैं, पात्र शिक्षा मित्र पक्के होंगे, बाकी को यहाँ पे वेटेज मिलेगा। और दोस्तों, ये जो खबर है देहरादून से रिलेटेड है, देहरादून की ये दोस्तों खबर थी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आर्टिकल इस जगह से लिया गया है, डीएलएड के पद बचने पर ही बीएड वालों को मौका यहाँ पे मिलेगा। और दोस्तों, सोशल मीडिया पे यह भी कहा जा रहा है कि उनहत्तर हज़ार भर्ती पर भी ये रूल लागू होगा। लेकिन दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये जो न्यूज़ है ये देहरादून की खबर है, यानी कि उत्तराखंड में ये जो ये जो पूरा फार्मूला है ये लागू होने वाला है। तो बीएड वालों को जो यूपी के हैं उन्हें घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। देहरादून की ये न्यूज़ है तो वहाँ पर ये सब चीज़ें हो रही हैं, लेकिन यूपी में और ख़ास करके उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में ये सब कुछ नहीं होने वाला है। तो फिलहाल दोस्तों, वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बच्चों को घबराने की इसके बाद बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी, ख़ास तौर से जो हमारे उत्तर प्रदेश के हैं। और दोस्तों, आपका क्या मानना है, क्या ये होना सही है या सभी को यहाँ पे मौका दिया जाना चाहिए? अपने कमेंट करके माध्यम से हमें ज़रूर बताएं, कमेंट ज़रूर कीजिएगा जो भी आपकी राय हो इस वीडियो पर। फिलहाल दोस्तों, वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।